नमस्कार दोस्तों, shyam lca GS class में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग कार्बन का अपरूप के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों कार्बन के अपरूप, कार्बन क्या है? कार्बन यह हमारे शरीर में ऑक्सीजन के बाद पाए जाने वाला दूसरा सर्वाधिक तत्व है। कौन? कार्बन, जिस पे आप लोग नजर रखिएगा। कार्बन के अपरूप, कार्बन रासायनिक गुण समान, कार्बन में क्या होता है? रासायनिक गुण समान किंतु भौतिक गुण अलग अलग होता है। तो कार्बन के अपरूप दो प्रकार के होते हैं, एक रबेदार और एक बेरबेदार, यानी एक क्रिस्टलीय और दूसरा नॉन क्रिस्टलीय होता है। तो रबेदार में क्या सब आता है? हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन और, और बेरबेदार अपरूप में से सभी आते हैं, बाकी इस तीनों को छोड़ के। तो हीरा, कार्बन का शुद्ध एवं क्रिस्टलीय रूप क्या है दोस्तों? हीरा है। इसमें चार परमाणु होते हैं जो एक दूसरे से चतुष्कोणीय आकृति से सजा रहता है। हीरा प्रकृति में ज्ञात सभी तत्व या पदार्थ में कठोरतम तत्व है। हीरा प्रकृति में ज्ञात सभी तत्व या पदार्थ में कठोरतम तत्व है। इसका अपवर्तनांक हीरा का कितना होता है दोस्तों? 2.42 है। हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? 2.42 है। उच्च अपवर्तनांक के कारण तराशे हुए हीरा से प्रकाश का पुनः आंतरिक परावर्तन होता है। उच्च अपवर्तनांक के कारण तराशे हुए हीरा से प्रकाश का पुनः आंतरिक परावर्तन होता है। हीरा प्राकृतिक में सिर्फ मुक्त अवस्था में पाया जाता है। यह किम्बरलाइट चट्टान से प्राप्त होता है। हीरा, हीरा किम्बरलाइट चट्टान से प्राप्त होता है। हीरा का उपयोग कहाँ किया जाता है दोस्तों? हीरा का उपयोग आभूषण के रूप में, चट्टान में छिद्र करने में, शीशा कटिंग में, टंगस्टन का तार बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। हीरा का उपयोग आभूषण बनाने में, चट्टान में छिद्र करने में, शीशा कटिंग में और टंगस्टन का तार बनाने में इत्यादि में। कृत्रिम हीरा किसको कहते हैं? कार्बोरेंडम को, जो सिलिकॉन कार्बाइड होता है। सिलिकॉन कार्बाइड यानी कृत्रिम हीरा किसको कहते हैं? कार्बोरेंडम यानी सिलिकॉन कार्बाइड को। हीरा विद्युत एवं ऊष्मा दोनों का कुचालक है। हीरा का गलनांक कितना होता है? उच्च होता है। कितना? अड़तीस सौ अड़तीस तीन हजार आठ सौ तैंतालीस केल्विन है। यानी हीरा का गलनांक होता है अड़तीस सौ तैंतालीस केल्विन। हीरा प्रत्येक कार्बन में सिंगल बॉन्ड के द्वारा बंधा होता है। हीरा प्रत्येक कार्बन में सिंगल बॉन्ड के द्वारा घिरा होता है। शुद्ध हीरा पारदर्शी एवं रंगहीन होता है। शुद्ध हीरा क्या होता है दोस्तों? पारदर्शी एवं रंगहीन होता है। हीरा को चमकदार एवं आकर्षण बनाने के लिए उसके सतह को तराशा जाता है। उसके सतह को क्या किया जाता है दोस्तों? तराशा जाता है। अब दोस्तों हम लोग ग्रेफाइट आते हैं। कार्बन के एक और अपरूप कौन सा था? ग्रेफाइट। ग्रेफाइट में कार्बन के अणु छह है जो एक दूसरे को षष्टकोणीय आकृति में सजा हुआ रहता है। ग्रेफाइट में कार्बन एक दूसरे से परत के रूप में सजा हुआ रहता है।
जिसके कारण उसमें फिसलन का गुण होता है, जिसके कारण उसमें फिसलन का गुण होता है। अतः ग्रेफाइट का प्रयोग भारी मशीन में स्नेहक के रूप में किया जाता है। ग्रेफाइट का प्रयोग न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूट्रॉन की गति को धीमी करने के लिए मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है। मंदक के रूप में दोस्तों भारी जल डी टू ओ यानी या, या नहीं तो बेरिलियम ऑक्साइड का भी प्रयोग किया जाता है। ग्रेफाइट कार्बन का एकमात्र अपरूप है जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन यानी मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। ग्रेफाइट कार्बन का एकमात्र अपरूप है जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन यानी मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, जिसके कारण विद्युत धारा का सुचालक होता है, जिसके कारण विद्युत धारा का सुचालक होता है। ग्रेफाइट हीरा के विपरीत मुलायम होता है। ग्रेफाइट को काला शीशा कहते हैं। ग्रेफाइट इसका उपयोग एचबी पेंसिल बनाने में किया जाता है। शुष्क सेल यानी ड्राई सेल में इलेक्ट्री इलेक्ट्रोड के रूप में धन ध्रुव धन ध्रुव में एनोड का प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रॉन के रूप में धन ध्रुव का प्रयोग किया जाता है। ग्रेफाइट अधातु होने के बावजूद भी इसमें धात्विक चमक पाई जाती है। ग्रेफाइट अधातु होने के बावजूद भी इसमें धात्विक चमक पाई जाती है। और दोस्तों कार्बन कार्बन का तीसरा अपरूप फुलरिन था। दोस्तों कार्बन का तीसरा अपरूप क्या था? फुलरिन। फुलरिन की खोज फुलरिन की खोज फुलर ने किया। फुलरिन की खोज फुलर ने किया। किसने किया? फुलरिन की खोज फुलर ने। इसमें कार्बन के 60 परमाणु एक दूसरे से फुटबॉल आकृति में सजा हुआ रहता है। इसमें कार्बन के 60 परमाणु एक दूसरे को फुटबॉल की आकृति में घिरा हुआ रहता है। कार्बन के बेर अबेदार अपरूप कौन सा है? तो कोयला, चारकोल, कोक, अलकतरा है, जिस पे आप लोग नजर रखिएगा। कोक कोयला को वायु की उपस्थिति में जलाने से प्राप्त होता है। कोयला को वायु की उपस्थिति में जलाने से प्राप्त होता है। गैस कार्बन की प्राप्ति बिटुमिनस वायु की अनुपस्थिति में जलाने से प्राप्त होता है। कार्बन चतुर्थ संयोजी तत्व है। कार्बन की बैलेंसी कितना होता है? प्लस माइनस चार होता है। कार्बन का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है दोस्तों? इक्यावन सौ केल्विन। और मेल्टिंग पॉइंट कार्बन का अड़तीस सौ तिरपन केल्विन है, अड़तीस सौ तिरपन केल्विन है। कार्बन प्रकृति में उदासीन, जल में अविलेय और कार्बन में ऑक्सीकरण का गुण होता है। कार्बन के यौगिक दो है, एक कार्बन मोनोऑक्साइड और एक कार्बन डाइऑक्साइड। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आवे तो आप लाइक कर देना, शेयर भी कर देना। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।